कोरोना वायरस के चलते पूरी दुनिया परेशान है। लोगों को समझ नहीं आ रहा कि वो अपने आप को बचाने के लिए क्या करें। हालांकि देश कोई भी हो, पर वहाँ की सरकारों की तरफ से साफ किया गया है कि वो किसी भी हाल में अपने नागरिकों को मरने नहीं देगी। हालांकि बावजूद इसके इटली, स्पेन, अमेरिका जैसे देशों में इस बीमारी के चलते भारी मात्रा में लोगों की जानें जा रही हैं। वायरस आ तो भारत में भी गया है, लेकिन यहाँ स्थिति इतनी बुरी नहीं है। सरकार भी इस बात को अच्छे से जानती है कि यह महामारी है और जितना ये फैलेगी उतना ही नुकसान देश को होगा। इसलिए मोदी सरकार की तरफ से पहले तो पूरे देश में जनता कर्फ्यू लगाया गया और बाद में देश के कई हिस्सों को लॉकडाउन कर दिया गया। सरकार की तरफ से दुकानदारों और व्यापारियों को साफ कहा गया कि वो महंगे रेट पर कुछ भी सामान ना बेचें। लेकिन क्या वाकई सरकार की बात को सुना जा रहा है? क्या वाकई सरकार की बात को माना जा रहा है? जी नहीं। देश में धड़ल्ले से महंगे रेट पर सामान बेचा जा रहा है। ज़्यादा दुकान खुली नहीं है तो ऐसे में ग्राहकों के पास भी महंगा सामान खरीदने के अलावा और कोई चारा नहीं है। नोएडा में फ़िलहाल लॉकडाउन है और कुछ दो या तीन दिन पहले तक बीस रुपये किलो में मिलने वाला टमाटर अब चौंतीस रुपये में मिल रहा है। प्याज के रेट चवालीस रुपये किलो हो गए हैं। लहसुन के रेट दो सौ रुपये किलो हैं। कल तक सत्तर से अस्सी रुपये में बिक रही शिमला मिर्च एक सौ तीस से डेढ़ सौ रुपये के बीच में बिक रही है। ये बात तो हुई सब्जियों की। बाकी घर का सामान भी अगर आप ख़रीद रहे हैं तो वो सब भी बहुत महंगा मिल रहा है। सामानों पर अक्सर मिलने वाले डिस्काउंट को पूरी तरीके से ख़त्म कर दिया गया है। सरकार की तरफ से एमआरपी से ज़्यादा कीमत वसूलने वालों पर कार्रवाई की बात की गई है। बाकायदा इसके लिए टोल फ्री नंबर भी जारी किया गया है, पर वो टोल फ्री नंबर भी ऐसा है या तो वो मिलता नहीं है या फिर बिजी आता है। देश में न जाने कितने ऐसे व्यापारी बैठे हैं जो कोरोना वायरस को मौके की तरह देख रहे हैं। इधर लोगों की जान पर बनी है, उधर ये लोग मुनाफा करने के फेर में लगे हुए हैं। अगर इनसे आप इनके सामान के महंगे होने की बात कहते हो तो फिर या तो ये दूसरी दुकान से सामान खरीदने को आपसे कहेंगे या फिर ऊपर से ही महंगा सामान आने का रोना रो देंगे। एक तरफ सरकार का अपने पास पर्याप्त राशन उपलब्ध होने की बात कहना और दूसरा मार्केट में अचानक से चीज़ों का महंगा हो जाना शुभ संकेत नहीं है। आप जब सड़कों पे उतरेंगे कुछ सामान लेने के लिए तो आपको भी स्थिति का अंदाज़ा हो जाएगा। सरकार कोरोना से लड़ने की कोशिशें कर रही है, वहीं व्यापारी इसको मौके के तौर पर देखते हुए कैश कर रहे हैं, इस मौके को भुना रहे हैं। इस मुश्किल वक्त में जहां सबको एकजुट होने की ज़रूरत है, आगे आकर लोगों की मदद करने की ज़रूरत है, वहीं हम लोग सिर्फ चंद सिक्कों के लालच में मानवता को शर्मसार करने वाला काम कर रहे हैं। उम्मीद है केंद्र सरकार इस पूरे मामले को देखेगी और जल्द से जल्द कालाबाजारी करने वालों पर शिकंजा कसेगी। बाकी आपको क्या लग रहा है, आपके यहाँ चीज़ें कितनी महंगी हैं या कितने सस्ती हैं, कमेंट सेक्शन में प्लीज़ हमें ज़रूर बताइएगा। आपको क्या लग रहा है, लॉकडाउन करने से स्थिति को कंट्रोल किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता, जो भी आप सोच रहे हैं कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। वीडियो अगर आप यूट्यूब पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, Facebook पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक कर लीजिएगा। शुक्रिया।